Madhya Pradesh Gwalior जिले के भितरवार स्थित रारुआ गांव में सांप के काटने का एक अनोखा और दर्दनाक मामला सामने आया है। रात के समय में सोते हुए मां बेटे को सांप ने काट लिया, जिसके बाद उन्हें मंदिर ले जाया गया। ग्रामीण और परिवार के लोग सांप के जहर को उतारने के लिए मंदिर में घंटियां बजाते रहे। यह घटना कैमरे में कैद हो गई और अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है। घटना एक बजे की है, जब 26 वर्षीय अर्जुन और उसकी 45 वर्षीय मां राम बेटी को सोते वक्त सांप ने काट लिया। अर्जुन को गले में और उसकी मां को पैर में सांप ने डस लिया। अर्जुन की नींद खुलने पर उसने देखा कि सांप उसके गले में लिपटा हुआ है। जैसे तैसे उसने सांप को हटाया और अपने परिवार को बताया। परिवार और ग्रामीण तुरंत उसे दांगी बाबा के मंदिर ले गए। वहां सांप के जहर को उतारने के लिए घंटे बजाई जाती है। ग्रामीणों की मान्यता है कि दांगी बाबा के मंदिर में प्रार्थना करने से सांप का जहर उतर जाता है। घंटियों की गूंज और प्रार्थनाओं के बावजूद जब मां बेटी की तबीयत में कोई सुधार नहीं हुआ तो उन्हें ग्वालियर जिला अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल में डॉक्टरों ने दोनों को मृत घोषित कर दिया, जिससे पूरे गांव में शोक की लहर दौड़ गई। गांव में मातम तब और गहरा हो गया जब मां बेटी की अर्थी एक साथ उठी। इस घटना ने ग्रामीणों के सामने सांप के काटने के बाद इलाज में वैज्ञानिक दृष्टिकोण की जरूरत को उजागर किया। विशेषज्ञों का कहना है कि सांप के काटने पर तुरंत चिकित्सकीय मदद लेना जरूरी है, न कि अंधविश्वासों का सहारा लेना।